Hello and good morning to all the dear students Students, today is our fourth day of maths class and आज हम पढ़ेंगे chapter second and our chapter second is about addition and subtraction एड इसमें हम addition और subtraction सीखेंगे जो हम काफी time से पुरानी classes में सीखते आ रहे हैं तो बच्चो, exercise first है 2.1, solve करना है first question में आपको ये questions में add और subtract करना है 1 मैं कर रहे हूँ, बाकी के आपको करने है 6 and 3, 9 0 and 1, 1 4 or 3, 7 9, 1, 7 3 or 9, 12 add है, तो हम add कर रहे है 8 and 2, 10 10 and 1 10 and 1, 11 7 and 1, 8 8 and 1, 9 ये भी add है 3 or 3, 6 5 or 3, 8 6 or 3, 9 अब हम subtract करेंगे तो 0 में से 9 नहीं जाता 0 borrow करेगा बट इसके past वाले neighbor के पास भी 0 ही है तो वो यहां से borrow करके लाएगा ये इसको 1 देगा, ये 6 हो गया और ये 10 हो जाएगा अब 10 इसको 1 देगा तो ये 9 हो जाएगा और ये 10 हो जाएगा और 10 में से 9 गया 1 9 में से 9 गया 0 6 में से 5 गया 1 7 में 7 गया 0 5 में से 7 नहीं जाता 5 borrow करेगा ये 15 हो जाएगा इसको 1 देगा 5 ने बन दिया 5 के बाद 4 बचा 15 में से 7 कट करने है 15 में 7 गए बसते हैं 8 और 4 में से 2 गए बसते हैं 2 तो ये हमने 1st question solve कर लिया इसके 1,2,3,4,5 कर लिये अब 6 वाला देखो 6 वाले में add करना है हम पहले last number add करेंगे यहाँ पे 0 है यहाँ पे 7 है और 6 है और 7 और 6 होते हैं 13 13 में 0 add करेंगे तो अभी 13 आएगा तो हम last में लिख रहे हैं 3 carry का 1 लगा रहे हैं next number पे तो यहाँ पे हम 1 count कर रहे हैं 8 और 2 10 and 1 11 तो हम यहाँ लिख रहे हैं 11 का 1 carry का 1 यह 3 और 1 4 हुए यहाँ पे और number आगे नहीं है तो हम इसको add करेंगे 3 and 1 4 4 और 5 9 तो इस digit को add करने में यह आ रहा है आप चाहो तो इसको side में इस तरीके से add करके भी कर सकते हो जो आपको ज़्यादा easy लगे आप उस तरीके से add कर सकते हो 7 और 6 13 carry का 1 8 और 2 10 10 and 1 11 फिर पापस carry 1 5 and 3 8 8 and 1 9 आप इसको इस तरीके से भी solve कर सकते हो next नमर में देखो subtract करना है इसको subtraction कैसे करेंगे same process रहेगा 3 में से 6 नहीं जाता 3 borrow करेगा तो 3 इसको 1 दे गए 13 हो गया 13 में से 6 cut करने है 13 में 6 जाएगा तो बसता है 7 पिर यहाँ पे बचा 6 6 में से 9 नहीं जाता तो इसको यह 1 borrow देगा यह 16 होगा 16 में से 9 cut करेंगे तो बसता है 7 और बचो यहाँ पे बचा 3 3 में से 2 गया बसता है 1 हम इसको भी यहाँ पे solve करके देख सकते हैं इसको मैं यहाँ पे solve कर रही हूँ 473-296 मैं यहाँ पे भी इसको solve करके दिखा रही हूँ आपको 3 में से 6 नहीं जाता 3 करेगा बौरो यह हो गया 13 13 में से 6 कट करने है तो हम 13 finger करेंगे उसमें 6 कट करेंगे तो पीछे बसता है 7 हमने यहां लिखा 7 अब 7 में से 7 ने इसको 1 दिया यहां पर बचा 6 6 में से 9 नहीं जाता 6 करेगा बोरो यह इसको 1 देगा और यहां पर कितना बचेगा इसके पास 3 16 में से 9 कट करेंगे 16 में से 9 कट करने पर बसता है 7 और 3 में से 2 गया तो बचा 1 177 177 देखा आपने हम इसको side में solve भी कर सकते हैं हम चाहूँ यहां पर direct solve करके भी लिख सकते हैं थर्ड वाले में देखो पहले हम add करेंगे तो 7 में 4 add क्या 7 में 4 add क्या तो होगा 11 हम यहां पर 1 लिख रहे हैं फिर 1 carry लगा रहे हैं 6 और 6 12 और 1 13 13 का 3 मैंने यहां लिखा carry का 1 लगाया 3 and 1 4 अब 431 में से 199 हम less करेंगे हमने यहां पर कट करने के लिए side में लिख दिये यह 11 होगा 3 ने इसको बन दिया 3 के पास बचा 2 11 में से 9 गए तो बचते हैं 3 sorry बचो 2 11 में से 9 गए तो बचते हैं 2 2 में से 9 नहीं जाता 2 बोरो करेगा यह इसको बन देगा 4 ने इसको बन दिया यह बचा 3 5 में से 9 गए तो बचते हैं 3 और 3 में से वन गया बचा 2 232 हमारा आंस्वा निकला हमने इसको यहां लिखा और next में देखो पहले हम सब्ट्रेट करेंगे 7 में से 5 गये तो बसते हैं 2 3 में से वन गया तो बचा 2 22 में 10 एड किया तो गया 32 तो हमें बचो यह इसी तरीके से solve करने है और आपको यही work means 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, or 9 यह question आपको अपनी notebook में करने है exercise 2.1 डाल कर question 1 से लेकर 9 तक अपनी notebook में करना है घर पे रहना है, structure रहना है